दोस्तों, कल का दिन बड़ा ही एक्शन पैक्ड था। कल हमने रात को डेढ़ बजे तक जो है एफओएमसी की मीटिंग लाइव सुनी। इसके बारे में बात करेंगे कैसे एक juicy four hourly candle red colour की भरी हुई यहाँ पर दिखाई दी, उसके बारे में बात करेंगे कि आने वाले दिनों में और ऐसी जूसी लंबी फोर आवरली कैंडल बनेगी, उसके बारे में बात करेंगे। और साथ ही साथ अप्रैल महीना क्या तोहफा लेकर आ रहा है उसके भी बारे में बात करेंगे। तो इस वीडियो में आपको पांच मिनट का टेक्निकल ज्ञान, पांच मिनट का फंडामेंटल और ब्रेकिंग न्यूज़ से भरा हुआ ज्ञान, एकमात्र ऐसा चैनल जो समन्वय है टेक्निकल, फंडामेंटल और ब्रेकिंग न्यूज़ का। स्वागत है आपका Satoshi Stacker India में। मेरा नाम है रोहित शर्मा। अगर आपको चैनल से कुछ भी सीखने को मिल रहा है तो अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कल जैसे मैंने आपको कल की वीडियो में कहा था, प्लीज़ उठा के देखिए कल की वीडियो के तुरंत बाद 7.74% का क्रैश आया। कल की वीडियो में हमने 28,200 पे अपने सारे बॉट्स क्लोज कर लिए थे और मैंने आपको अपनी एक थीसिस बताई थी, जो मैं थीसिस रिपीट करूंगा। मैं पिछले चार पांच दिनों से अपनी इस थीसिस पे जो है तवज्जो दे रहा हूं। वो थीसिस मेरी ये थी दोस्तों कि इस समय जो बिटकॉइन का प्राइस जहां पर चल रहा था, राइट, इस समय जो बिटकॉइन का 28,200 पे जो प्राइस चल रहा था वो एक तरह से रेजिस्टेंस के नीचे है। कभी भी रेजिस्टेंस के नीचे आके लॉन्ग मत लीजिए। कल बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स को मैं देख रहा था एफओएमसी को लाइव देखते हुए कि जो कह रहे थे कि अब बिटकॉइन जो है 30,000 तोड़ देगा। मेरी थीसिस ये थी दोस्तों कि I am ready to take this risk कि बिटकॉइन अगर 28,000 से 30,000 तक का फासला करता है तब मैं कोई भी एग्रेसिव लॉन्ग नहीं लूंगा, क्योंकि 28,000 के इस पड़ाव पर हमारे बहुत सारे जो है रिजेक्शंस आए, बहुत बारी हम रिजेक्ट किए और कल को जो है हमने आपको अपने सारे लॉन्ग्स को, सारी ट्रेड्स को क्लोज करने की चीज़ दिखाई थी, जो हमने 28,200 पे ही अपना $16,000 वाला जो है ट्रेड क्लोज किया था। उसके तुरंत बाद 28,200 के तुरंत बाद, वीडियो बनाने के तुरंत बाद जो है यहाँ पर क्रैश आया। कल की वीडियो में भी आपको बताया गया था कि आज बड़ा मूव आने वाला है। ये था वो बड़ा मूव। इस मूव ने, this could be one of the longest, one of the biggest four hourly candle. चार घंटे में साढ़े सात आठ परसेंट जो है गिरना। कल हमने बोला था कि फेड जो है 25 बेसिस पॉइंट रेट हाइक करेगा, किया उसने, मार्केट उसको फैक्टर इन कर चुका था। कल आपको सीधे शब्दों में बताया था रेट हाइक करेगा 25 बेसिस पॉइंट का तो हल्का सा करेक्शन आएगा, जीरो रेट हाइक तीस हजार तोड़ेंगे। तो हमने ये यहाँ पे रिस्क लिया था। हमें चांसेस थे, वैसे 85% लोगों ने पोल में कहा भी था फेड के कि रेट हाइक जो 85, 25% आने वाला है, तो वही हुआ। तो मार्केट के हिसाब से चलना चाहिए। Let's not let's not fight with the Fed as this say, जैसे यूएस में कहते हैं कि फेड से लड़ाई मत करो, जैसा फेड कह रहा है वैसे करो, उसके हिसाब से ट्रेड लो तो अच्छा रहेगा। तो यहाँ पर जो जिन लोगों ने, जिन यूट्यूबर्स ने कहा था कि इस ऑरेंज बॉक्स के बीच में लॉन्ग ले लो, 28,000 से 30,000 प्राइस चला जाएगा, अगर वो हम रिस्क लेते तो आज हम लिक्विडेट हो जाते। लिक्विडेट क्यों होते दोस्तों? अगर हमारा दस एक्स या पाँच एक्स का या पंद्रह एक्स का लीवरेज होता तो हम अपना लिक्विडेशन प्राइस हिट कर जाते, क्योंकि चार घंटे के भीतर भीतर जो है इसने अच्छा खासा करेक्शन लिया। This is one of the juiciest red candle I have ever seen. चार घंटे में साढ़े सात आठ परसेंट इज लाइक सुसाइडल। तो हमने अच्छा किया कि हमने अपने ट्रेड क्लोज क्लोज कर लिए। हमने उल्टा, बल्कि मैंने आपको कल की वीडियो में अगर आप प्ले करें या अब आप कल की वीडियो प्ले करके देखिए प्लीज़, मैं आपसे इंसिस्ट करता हूँ। मैंने कहा था कि अगर मुझे कोई ट्रेड लेना है यहाँ से तो मैं शॉर्ट लूंगा, लॉन्ग नहीं। हालांकि हम एक तरह से थोड़े से अनफॉर्चुनेट रहे कि जब प्राइस गिरा, मैं देख रहा था तो मैं सोच रहा था कि यहाँ से मैं लॉन्ग लूंगा चौबीस हज़ार दो सौ से, तो हम zero point seven eight percent से रह गए। अगर प्राइस वहाँ तक टच होता तो मैंने वहाँ से लॉन्ग लेना था, क्योंकि मैं अपने टेक्निकल से विश्वास करता हूँ। कल यहाँ पे नीचे जाने वाला टेक्निकल चला नहीं, अगर वहाँ तक प्राइस जाता और अगर हम लॉन्ग लेते तो वो भी पाँच सात परसेंट का प्रॉफिट होता, अगर लीवरेज पे लेते तो फिफ्टी परसेंट का हो सकता था। बट मेरी हमेशा से अवधारणा है, जो ट्रेड मैंने नहीं लिया वो मेरा नहीं था, उसका मुझे श्रेय नहीं लेना चाहिए। हाँ, ये जरूर ट्रेड हमने लिया कि हमने अट्ठाईस हज़ार दो सौ पे एग्जिट कर लिया, तो वहाँ से हम लिक्विडेट हो सकते थे। अगर प्राइस नीचे जाता तो हमारे सारे लॉन्ग्स लिक्विडेट हो जाते। So that was one good wise move. Stock market ने भी कहीं ना कहीं उसी तरीके का प्रदर्शन किया, जैसे एफओएमसी की जब लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो हुआ क्या, रेट हाइक तो 25 बेसिस पॉइंट का था, तो जैसा अपेक्षा थी, बट फेड ने ये कह दिया कि भैया ये रेट हाइक चलते रहेंगे, मतलब रेट हाइक चलेंगे नहीं भले, बट रेट कट नहीं होंगे इस इस साल में, रेट कट नहीं होंगे। उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि रेट कट की क्या उन्होंने ग्राफिंग बताई है, बट इसको मार्केट ने जो है पॉजिटिवली नहीं लिया। पॉवेल ने कहा कि we no longer expect that going ongoing rate increase will be appropriate. तो ये पॉजिटिव चीज मार्केट मिक्स बैग था, स्पीच मिक्स बैग थी। उन्होंने कहा कि रेट हाइक करना अब अप्रोप्रिएट नहीं है, बट उन्होंने साथ में ये भी कह दिया कि हम रेट कट नहीं करेंगे अगले करीब करीब, उन्होंने मोटा मोटा एक साल बोला। मैं आपको बताता हूँ क्या उन्होंने बोला उस बारे में भी। पर अच्छी बात मार्केट ने इस बात को पॉजिटिवली लिया है कि अब और रेट हाइक नहीं होंगे, ये बात अच्छी है। बट नेगेटिव चीज़ क्या है कि रेट कट भी नहीं होंगे। मार्केट एक्सपेक्ट करेगी अभी, अभी आज फेड ने कल मार्केट एक्सपेक्ट क्या कर रही थी, जो ओवर एक्सपेक्ट कर रही थी, पंद्रह परसेंट लोगों ने जो वोट किया था कि market zero percent Fed rate zero percent hike करेगा, इसका मतलब फेड ने पिवट कर दिया। पिवट क्या है, हाइक करना बंद कर दिया। तो फेड ने पहली बात तो पच्चीस बेसिस पॉइंट हाइक किया, यानी कि अभी भी रेट हाइक कर रहा है, बट अच्छी चीज पिवटिंग का संकेत दे दिया। ये जो उन्होंने चार्ट दिया कि फाइव पॉइंट वन परसेंट इस पूरे साल रहेगा, फाइव पॉइंट वन परसेंट इस समय रेट है, अगले साल जो है फोर पॉइंट थ्री परसेंट जाएगा। पिछले महीने की प्रोजेक्शन में फेड ने कहा था फोर पॉइंट थ्री, फोर पॉइंट वन रहेगा दो हज़ार चौबीस में, बट कल उन्होंने बढ़ा के फोर पॉइंट थ्री कर दिया। ये नेगेटिव है। फेड ने यानी कि ये इंडिकेशन दिया कि इस साल तो मैं रेट कट नहीं करूंगा, इस साल दिसंबर तक फाइव पॉइंट वन ही रहेगा, अगले साल मैं zero point eight percent total rate cut करूंगा। यानी पहले कह रहा था कि एक परसेंट करूंगा, फाइव पॉइंट वन से फोर पॉइंट वन, और अब, अब कल वाले वक्तव्य में उसने कहा कि मैं जीरो पॉइंट एट करूंगा। अब मार्केट इस बात से खुश नहीं है, यानी कि अगले ऑलमोस्ट ईयर एंड तक, यानी कि अगले इस साल के नौ महीने और अगले साल के बारह महीने, यानी इक्कीस महीने तक रेट केवल जीरो पॉइंट एट परसेंट कट होगा। ये तो नाइंसाफी है। इसको मार्केट ने जो है थोड़ा सा पॉजिटिवली नहीं लिया, इसलिए नीजर्क रिएक्शन करते हुए मार्केट ने थोड़ा सा डंप लिया। <clears throat> बट अब मार्केट को समझ में आ रहा है कि फेड जो है, एक टर्म है जॉ बोनिंग। जॉ बोनिंग क्या होता है <clears throat> कि हाथी के दांत खाने के कुछ और दिखाने के कुछ और, वो वाली कहावत। तो फेड क्या कर रहा है, आपको डराने के लिए ऐसा बोल रहा है कि मैं रेट कट नहीं करूंगा, बट फेड ने ये भी जैसे मैंने कहा मिक्स बैग है, we will make meeting by meeting decision based on the totality of data. साथ में ये भी कह दिया, एक तरफ तो कहा कि इस पूरे साल में रेट कट नहीं करूंगा, फिर बोला कि जो है participants don't see rate cuts this year, फिर बोला कि मीटिंग दर मीटिंग देखेंगे। तो फेड जो है उसको अभी पता नहीं है क्या कर रहा है, बट हमें पता है, हमें फेड से आगे का पता है, जैसे मैंने कल की वीडियो में आपको कहा था, वो है ट्रूफ्लेशन।
ट्रूफ्लेशन दिखा रहा है कि इस समय की जो रियलिटी है इन्फ्लेशन की वो चार परसेंट के करीब की है। ये रियलिटी इसने एक महीने पहले बताई थी पाँच परसेंट की, और इन्फ्लेशन का रेट क्या आया था, जनवरी का आया था, फरवरी का माफ़ कीजिएगा, आया था छः परसेंट। तो यानी कि इनकी एक्यूरेसी शायद एक परसेंट कम है। अगर इनकी एक्यूरेसी शायद एक परसेंट कम भी है तो भी अगर सवा पाँच परसेंट रेट हाई इन्फ्लेशन का रेट आता है मार्च का, तो भी मार्केट बहुत खुश होगी। यानी कि ऑलमोस्ट एक परसेंट का rate reduction month on month, that will be the biggest drop in inflation जब से पिछले साल से इन्फ्लेशन गिरना कम हुआ है। <clears throat> तो आई थिंक इस डेटा को देखने के बाद अगर ये ट्रूफ्लेशन का डेटा वास्तव है, अगर वास्तव में पाँच परसेंट के आसपास इन्फ्लेशन रेट आता है तो दोस्तों फेड अपना मूड बदल देगा। <clears throat> Then Fed will be very happy. तो, आ, तो इसलिए हमें अपने टूल्स को यूज़ करके, मार्केट में दिए हुए इंटेलिजेंस डेटा को यूज़ करके हम कोशिश करते हैं कि आपको समय से आगे रखें। तो फेड ने समरी यही है, फेड ने जॉब ओनिंग करी, हाथी के दांत दिखाया, बोला कि मैं रेट कट नहीं करूंगा, बट वास्तविकता यह है कि रेट कट करेगा तो अच्छी बात है, मार्केट पंप करेगी। कुछ फंडामेंटल न्यूज़ भी बताएंगे आपको। जस्टिन सन किडनैप हुए हैं, अरेस्ट हुए हैं, माफ कीजिएगा, आजकल गवर्नमेंट्स भी किडनैप ही करती हैं, उससे कम नहीं है। तो उस बारे में बात करेंगे कि मार्केट के लिए कैसे अच्छा है कैसे बुरा है। हमारे जो छोटे छोटे परपेचुअल ट्रेड चल रहे थे लॉन्ग शॉर्ट के, वो भी अच्छे चल रहे हैं। जो मैंने आपको कहा था कि जो बॉट की खासियत है, कल और परसों की वीडियो में हमने बहुत डिटेल में बताया था बॉट की क्या खासियत है। मैं आपको ये ट्रेड बताता हूँ 6.85% का। इसकी खासियत देखिए क्या है दोस्तों, ये है बिटकॉइन का <clears throat> लॉन्ग। ये मैंने बिटकॉइन का लॉन्ग बीस एक्स पे ले रखा है। आपको कल की वीडियो में भी दिखाया था कि ये दो तीन दिन पुराना लॉन्ग है। अब ये लॉन्ग जो है ये कैसे मार्केट से अच्छा परफॉर्म करता है ये मैं आपको प्रूव करके दिखाता हूँ। इस पे दिखा रहा है 6.8%। अगर आप टॉप से लेकर अभी तक मार्केट की करेक्शन देखें, आ, मेरा प्रॉफिट है 6.8% का, बट मार्केट अगर देखें कितना करेक्ट हुआ है, बिटकॉइन का प्राइस कितना करेक्ट हुआ है टॉप से लेकर बॉटम तक, तो मार्केट जो है नेगेटिव आई है। इस समय जो करंट प्राइस चल रहा है वो नेगेटिव चल रहा है, डिपेंडिंग ऑन कि मैंने किस समय एंटर किया था। मैं आपको दिखाता हूँ, 28,103 का मेरा फिल प्राइस है ये, <clears throat> राइट। जो मैंने आपको बॉट की ट्रेडिंग की खासियत बताई, कैसे वो ग्रिड्स में ट्रेड करती है, कैसे वो पूरा पैसा इमोशनली नहीं डालती है हमारी तरह से। तो अगर आप देखें मार्केट जो है वो ओवरऑल तो करेक्ट हुई है, 28,100 से लेकर यहाँ तक 1.86% currently right now market is down one point, bitcoin is down 1.86%, but हमारी बॉट जो है लॉन्ग वाली उसने 6.9% का प्रॉफिट किया है। कैसे? जैसे मैंने आपको ग्रिड्स में दिखाया, जैसे मैंने आपको डिटेल्ड वीडियो में भी बताया था कि बॉट क्या करता है, 1 2 3 4 5 6 के रूल पर काम करता है। पहले केवल एक छोटा सा अंश लेगा, फिर उसके प्रॉफिट लॉस के बेसिस पे अगली बिट, अगला जो ट्रेड करेगा वो थोड़ा बड़ा करेगा, फिर उसके प्रॉफिट लॉस के बेसिस पे अगला ट्रेड बड़ा करेगा। तो while the market is down, bot may not be doing the longs. Bot ने अपना जो आखिरी लॉन्ग है वो शायद तब लिया होगा जब प्राइस जो है सत्ताईस हज़ार दो सौ तक गया होगा, तो उससे लेकर अब तक थोड़ा प्रॉफिट हुआ है। तो ओवरऑल जो प्रॉफिट है वो हमेशा बॉट, बॉट कोशिश करती है कि आपको प्रॉफिटेबल रिजल्ट दें। This might sound very easy but trust me ये इतना ही ईजी है। बॉट की एक खासियत है, अगर आप रेंज सही से दें उसको, बट हाँ अपने लिक्विडेशन प्राइस पर हमेशा ध्यान रखें, क्योंकि बॉट में केवल एक गड़बड़ है, कि अगर आपका लिक्विडेशन प्राइस सही नहीं है तो आप जो है पैसा लूज कर सकते हो। लिक्विडेशन प्राइस का मतलब क्या है, अगर आप अट्ठाईस हज़ार पे एंटर कर रहे हो, लॉन्ग ले रहे हो तो और दस एक्स पे है तो यानी अट्ठाईस हज़ार प्लस अट्ठाईस सौ पे पैसा डबल होगा, अट्ठाईस हज़ार माइनस अट्ठाईस सौ पे आपका पैसा जीरो हो जाएगा। तो इसलिए आपको जो अपना स्टॉप लॉस लगाना है या बॉट की जो रेंज डिफाइन करनी है वो बहुत ज़रूरी है, उस पर आपको थोड़ी सी निगाह रखनी है। अगर आपकी बॉट की रेंज सही नहीं है तो आप जो है नुकसान खा सकते हैं। और हाँ दोस्तों, ये बॉट्स को सेट कैसे करना है, इन बॉट्स पे अकाउंट कैसे क्रिएट करना है, ये सब आपको जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो इसका लुत्फ उठाना मत भूलिए। बहुत सारे बोनसेस हैं, मैंने वीडियो अपडेट करी है कि बॉट्स को कैसे सेट करते हैं। ऑलमोस्ट 33 मिनट्स की मैंने वीडियो बना के डिस्क्रिप्शन में डाली है, उसमें मैंने प्रूफ के साथ बताया कि कैसे हमने 400% प्रॉफिट केवल बॉट की हेल्प से बुक किया है। अब यहाँ पे फंडामेंटल्स और ब्रेकिंग न्यूज़ की तरफ आते हैं। ट्रॉन के फाउंडर जस्टिन सन जो मल्टी बिलियनर है, उसको यूएस में गिरफ्तार कर लिया गया है। उन पे आरोप लगा है एसईसी ने कि आपने मैनिपुलेशन चार्जेस किए हैं। इनका ट्रॉन, टीआरएक्स और बीटीटी दो टोकन है, अनरजिस्टर्ड हैं। अब यहाँ पर जो है <coughs> शर्म जो है एसईसी की, यूएस की गवर्नमेंट की, वो इस लेवल तक गिरती जा रही है कि वो पहले जो है Ethereum को सिक्योरिटी बुलाते थे, एक्सआरपी पे केस कर रखा था। अब जो है ट्रॉन और बीटीटी के फाउंडर जस्टिन सन को उन्होंने गिरफ्तार कर लिया है। ये मतलब हाईएस्ट लेवल ऑफ ऑफेंस इन्होंने किया है। जी हाँ, मैं मानता हूँ सबसे बड़ी बात कि क्रिप्टो का सबसे बड़ा दुश्मन इस समय रेट हाइक्स और इन्फ्लेशन रिसेशन नहीं है, वो इस समय है जो यूएस की पॉलिसीज़। खैर, मैंने सुनने में आ रहा है कि कॉइन बेस जो कि सबसे बड़ा एक्सचेंज है यूएस में, बाईनैंस नहीं है, बाईनैंस यूएस में रजिस्टर्ड नहीं है, वो यूएस को छोड़कर कहीं और बनाने की, अपनी दुकान लगाने की सोच रहा है। दैट शोज़ कि अगर आप क्रिप्टो के साथ नहीं होगे, इनोवेशन के साथ नहीं होगे, तो वो आपको इनोवेशन वहाँ से छोड़ के चली जाएगी। अच्छी खबर क्या है, यूएस की ट्रेजरी जेनेट येलन ने कहा है कि we are not considering insuring all under uninsured bank deposits. अब यहाँ पर हास्यास्पद बात क्या है, कल की फेड की स्पीच में जेरोम पॉवेल जो कि फेड के चेयरमैन हैं, उन्होंने कहा था कि हम हर लेवल के बैंक यूजर्स को प्रोटेक्ट करेंगे, विड्रॉल्स को ऑनर करेंगे, यानी कि अगर और बैंक्स बंद होते हैं तो यूएस गवर्नमेंट उनको बेल आउट करेगी। बट जो ट्रेजरी के सेक्रेटरी हैं जेनेट येलन, उन्होंने कहा कि हम ऐसा नहीं करेंगे। तो यूएस गवर्नमेंट देख लीजिए, जॉब ओनिंग हाथी के दांत इसी को कहते हैं कि आपस में इनका समन्वय नहीं है। It is like finance minister और आरबीआई के हेड अलग अलग बात कह रहे हो, वैसे ही यहाँ पर बात है। तो इसका मेरा मानना है दोस्तों कि फेड को भी अभी पता नहीं है, जैसे जैसे इन्फ्लेशन नंबर धीरे जाए नीचे जाएंगे और जैसे जैसे और बैंक क्रैश होंगे तब तब जो है चीज़ें सुधरेगी। जैसे मैंने कहा कि कॉइन बेस भी जो है यूएस छोड़ के जा रहा है, आ, तो ऐसे यहाँ से पता चलता है ब्रायन आर्मस्ट्रॉन्ग जो कॉइन बेस के फाउंडर हैं, आ, तो उन्होंने कहा है कि हमको भी एक नोटिस आया है एसईसी के बारे में जिसमें स्टेकिंग के बारे में कहा गया था। तो SEC definitely SEC, Fed, US treasury secretary, ये तीनों जो हैं ये बौखलाए हुए हैं इस समय, इनको पता नहीं है क्या कर रहे हैं। और यही वो संकेत होते हैं, विनाश काले विपरीत बुद्धि जैसा कहा गया है।
यूएस के इलेक्शन बहुत जल्दी आने वाले हैं, अगले छः आठ महीने में यूएस के इलेक्शन ड्यू हैं या अगले साल के आसपास ड्यू हैं। तो अब आप देख लीजिए जनता, यूएस की जनता तो क्रिप्टो में इतनी विलीन है, इतनी समाई हुई है और वो देख पा रही है कि ना यूएस की गवर्नमेंट जो है इन्फ्लेशन एडजस्ट कर पा रही है, ना यूएस की गवर्नमेंट जो है रिसेशन को रोक पा रही है और साथ ही साथ जो है बल्कि क्रिप्टो के पीछे हाथ धोकर पड़ी हुई है। तो दबाव में आके इनको डेफिनेटली कुछ ना कुछ जो है प्रो क्रिप्टो बनना पड़ेगा, नहीं तो इस तरह की खबरें जो है यूएस की जनता माफ़ नहीं करेगी। और डेफिनेटली मुझे मानना है कि राजनीतिज्ञ जो होते हैं वो पॉलिटिशियन बहुत स्मार्ट होते हैं, they will change their course accordingly. तो यहाँ पर उनको नोटिस मिला है कि आप जो है स्टेकिंग और एसेट लिस्टिंग के ऊपर जो है थोड़ा सा रोक लगाइए। अब स्टेकिंग का मतलब है आप प्रूफ ऑफ स्टेक भी नहीं बेच सकते, मतलब यानी कि आप एथेरियम भी नहीं बेच सकते। तो ये मेरा मानना है कि बहुत डिसरप्टिव स्टेज है। हालांकि this can lead a lot of volatility also, जो एक दिशा में बिटकॉइन ऊपर जाने के प्रयास कर रहा था उसको जो है थोड़ा सा उस पार्टी को विघ्न कर सकती है। बट अल्टीमेटली दोस्तों अगर आप चार दस साल पुराना चार्ट खोल के देखें तो हमेशा चीज़ जो ऊपर जाती है हल्की हल्की नीचे आती है, वो ऐसी अफवाहों के कारण ही आती है, राइट। हालांकि यहाँ पे एक अच्छी खबर, अच्छी खबर कहेंगे, बुरी खबर कहेंगे, जो भी है, हिडनबर्ग आपको याद होगा अदानी के, के बारे में इन्होंने ही सबसे बड़ा शॉर्ट का खुलासा किया था। उन्होंने कहा था कि we are going short on Adani और उसके बाद अदानी के स्टॉक गिरे थे। हिडनबर्ग खाली इंडियन कंपनी को रिसर्च नहीं करता। यहाँ पे हिडनबर्ग जो है वो क्रिप्टो के बारे में कुछ घोषणा करने वाला है। इन्होंने एफ टी एक्स के बारे में घोषणा करी थी कि हम एफ टी एक्स पे शॉर्ट जा रहे हैं। उसके बाद एफ टी एक्स का क्या हुआ आप अच्छे से जानते हैं। तो क्या कोई और एक्सचेंज या क्या, क्या कोई और बैंक जो है वो बैंकरप्ट होने वाला है? हम हिडनबर्ग रिसर्च के ट्विटर चैनल को फॉलो कर रहे हैं। ये केवल हार्डली 12-15 घंटे पहले की न्यूज़ है, कल रात को 9 बजे की न्यूज़ है और उस पर 4.3 मिलियन व्यूज़ ऑलरेडी हैं। तो जैसे ही ये खुलासा करेंगे कि किस कंपनी को शॉर्ट करने वाले हैं, किस कंपनी का दिवालिया निकलने वाला है, उसके बाद मेरा मानना है कि वो कंपनी जो है उसके स्टॉक गिरेंगे या उसका कॉइन गिरेगा तो उसको हम शॉर्ट करेंगे, आपको बताएंगे क्या वो बिटकॉइन के बारे में कह रहा है। आई होप नॉट, क्योंकि कई बार पता नहीं चलता है कि हमारे घर में ही जो है क्या पता हमने सांप पाला होता है। बट हालांकि बिटकॉइन ऐसा नहीं है, मेरा अटूट विश्वास है बिटकॉइन पे। It could be an alt coin, I can't deny that, but देखेंगे उसके हिसाब से स्ट्रैटेजी बनाएंगे। कल की हमने फेड पिवट के समय अच्छा डिसीजन लिया, फेड के रेट हाइक के समय अच्छा डिसीजन लिया, अपने लॉन्ग्स को बंद करके, अपने बॉट्स की स्ट्रेटेजी चेंज करके, अपने स्टॉप लॉस को चेंज करके, और अब जो है अब हम साइड लाइन्स पे बैठेंगे, अपनी बॉट्स को काम करने देंगे जो नई बॉट्स हैं। और आप भी अगर ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं दोस्तों, मेरा आपसे फिर से अनुरोध है, जंप मत कीजिए, पैसा मत इन्वेस्ट कीजिए। पहले जो है आप कोशिश कीजिए कि आप वीडियोस देखें, हमारी नहीं बाकियों की भी वीडियोस देखें, सीखें उनसे और कुछ ना कुछ उसके बाद जो है अपना पैसा इन्वेस्ट करना शुरू करें। सीधा मत जंप कीजिए, सीधा मत पैसा अपना वेस्ट कीजिए। और हाँ दोस्तों, यदि आप पैसा कमाना चाहते हैं, पचास डॉलर जीतना चाहते हैं, तो सिंपल से सवाल का जवाब कमेंट में आप आंसर करके बताइए। दोस्तों जैसे मैंने अप्रैल के बारे में इस वीडियो के टाइटल में कहा, <clears throat> मेरे विचार से अप्रैल बहुत अच्छा जाने वाला है। हमने इस महीने के स्टार्टिंग में अपने दोस्तों से पूछा था कि मार्च एंड का क्या, क्या टारगेट है, और हमने तीस हज़ार के आसपास की अपेक्षा करी थी, अट्ठाईस हज़ार के आसपास हम ऑलरेडी हैं, तो हम अपना मार्च का टारगेट तो अचीव कर चुके हैं। अप्रैल में यहाँ से Keeping in mind the inflation data किस तरफ जाने वाला है या बाकी जो तथ्य मुझे दिखाई दे रहे हैं, एक आधा बैंक कोलैप्स होगा तो बिटकॉइन नीचे गिरेगा, फिर उसके बाद इन्फ्लेशन का डेटा अच्छा आएगा तो 10-11 अप्रैल के बाद बिटकॉइन फिर से ऊपर करेगा। मैं करीब करीब बत्तीस से चौंतीस हज़ार के आसपास का बिटकॉइन एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। आप अपनी एक्सपेक्टेशन बताइए, अपनी थीसिस बताइए और अपने यूएसडीटी एड्रेस डालना मत भूलिए। अपना ख्याल रखिए दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।